नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन टेक्नोलॉजी Gyan चैनल में आपका स्वागत है। आज आपको इस वीडियो में बताया जाएगा कि इस प्रकार का एसएमएस जो है लगभग लोगों के पास आ रहा है, तो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ इसका क्या अर्थ है। ये देखिए, मेरे द्वारा स्क्रीनशॉट लिया गया है, फ्राइडे को मैसेज आया हुआ है। ये विशेष सूचना, आप खाद्य सुरक्षा के लाभार्थी हैं, यानी जिन लोगों ने आवेदन किया था खाद्य सुरक्षा में जुड़ने के लिए, उन लोगों के पास ये मैसेज आया है। ये फॉर्म जो है आपने 2018 में भरा था, 2018-19 में लगभग आपने फॉर्म भरा था, उस फॉर्म से संबंधित ये मैसेज आप लोगों के पास आया है। अब इसके लिए आपको क्या करना है जिससे कि आप खाद्य सुरक्षा में जुड़ जाएं, वो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा क्या प्रोसेस रहेगी। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पसंद आए तो लाइक भी कीजिए और एक कमेंट ज़रूर कीजिए भी, अच्छा लगा बुरा लगा, सूचना कैसी थी, क्या हुआ, वो एक कमेंट ज़रूर आप करें भी। तो पढ़ के सूचना सुनाते हैं। विशेष सूचना, आप खाद्य सुरक्षा के लाभार्थी हैं, परंतु आप द्वारा आज दिनांक तक जन आधार seeding नहीं करवाया है। आप अविलंब निकटतम मित्र पर परिवार का jan aadhar seeding कार्य कराएं। ये आपके लिए, लिए या आपके अपने हित में है। सहयोग की आशा के साथ धन्यवाद, खाद्य विभाग। तो ये इस प्रकार का मैसेज आया है। इसका अर्थ है कि आपने जो अभी जिस टाइम हमने फॉर्म भरा था उस टाइम में जो आवेदन कर रहे थे तो उस टाइम ये ऑप्शन नहीं थे जन आधार का seeding या, या ration card का seeding वगैरह का जो, तो अभी क्या है वो उसमें <clears throat> कुछ नया अपडेट किया है। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपका जो जन आधार कार्ड है उसके अंदर आधार कार्ड यदि नहीं जुड़ा हुआ है, खाता वगैरह नहीं जुड़ा हुआ है, या जो भी seeding के अंदर मोबाइल नंबर वगैरह जो मैटर होता है, चार पांच चीज़ें, वो उसमें अपडेट करवानी पड़ेगी। और एक विशेष बात अलग से बता देता हूँ कि जिन लोगों के पास जन आधार कार्ड है वो लोग आधार कार्ड तो संशोधन इसमें करवाना ही करवाना है, आधार कार्ड में संशोधन कराने के बाद में जन आधार में seeding करवानी है यदि कोई दिक्कत है तो। लेकिन इसमें विशेष बात उन लोगों के लिए है जिनके बच्चे पढ़ रहे होते हैं, यानी जो जिनके बच्चे पढ़ते हैं उनके लिए ये दिक्कत आती है कि जैसे मान लो कि गार्गी पुरस्कार है या अन्य इस प्रकार के बहुत सारे जो स्कीम है, स्कॉलरशिप का है, तो उनमें जन आधार में दिक्कत होने के कारण फॉर्म आवेदन नहीं होता है। तो सबसे पहले आपके विद्यालय का जो रिकॉर्ड है बच्चों का वो लेके आएँ, आठवीं की मार्कशीट है या पाँचवीं की मार्कशीट है, यानी बोर्ड की, जिसके आधार पर आपको आगे उसका डाटा चालू रखना है। तो पाँचवीं, आठवीं या दसवीं की बोर्ड के आधार पर उसका डाटा जो है वो सबसे पहले तो आप अपना उस बच्चे का जो भी आधार कार्ड है उसमें अपडेट करवाएं। उसके बाद में आपको ध्यान रखना है इसकी जो आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर भी वही प्रकार का डाटा होना चाहिए। फिर तीन नंबर बात आती है लास्ट में जन आधार की। तो जन आधार में वो डाटा सही होने के बाद में जन आधार में अपडेट करवाना, इस प्रोसेस को कम से कम महीना भर लग जाता है। इसलिए ये काम है, चाहे आपके लिए ज़रूरी हो या न हो, लेकिन ये काम आप जब seeding करवाएं, तो क्योंकि अपडेट जो है एक प्रकार से होता है, बार बार आपके पैसे लगते हैं, एक एक आदमी का आप करवाते हो, तो पूरे परिवार का डाटा जो है अच्छी प्रकार से अपडेट करवा दीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। लोग क्या करते हैं कि जैसे कोई आवेदन शुरू होता है, जैसे छात्रवृत्ति है, गार्गी पुरस्कार है, तो उसके उस टाइम उसको संशोधन करवाते हैं, तो वो संशोधन अपडेट नहीं होता है, उसमें टाइम लगता है काफ़ी। इसलिए आप लोगों को मैं पहले ही पूर्व इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, यदि आपके बच्चे दसवीं क्लास में हो गए हैं, यानी अभी इस साल मान लो कि आवेदन हो चुके हैं, अगले साल दसवीं क्लास में यदि हो रहे हैं, तो ये काम आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अन्यथा वो यदि लड़की है तो जैसे गार्गी पुरस्कार वगैरह जो भी है, या लड़कों के लिए या कोई भी जो इन्फॉर्मेशन है, या जो जिसके लिए वो योग्य होगा, या कोई विशेष प्रकार का यदि उसको पुरस्कार मिलने वाला है, तो वो सारा इस जन आधार कार्ड के अंदर ही आएगा। तो इसलिए आप क्या करो, जन आधार कार्ड को अच्छी प्रकार से अपडेट कराएं। अभी मैं आपको वो लेटर दिखाऊंगा जो गवर्नमेंट द्वारा जारी किया गया। अभी खाद्य सुरक्षा विभाग के द्वारा जो लेटर जारी किया गया है वो एक तारीख को किया गया है। इसमें मैं बता देता हूँ, ये सूचना दी गई है आयुक्त एवं विशिष्ट शासन सचिव सूचना प्रौद्योगिकी एवं जनसंचार विभाग IT भवन जयपुर को। खाद्य सुरक्षा सूची में नाम जोड़ने हेतु पोर्टल प्रारंभ करने बाबत, यानी अभी ये पोर्टल जो है वो बंद है। तो अभी गवर्नमेंट के द्वारा जो IT भवन जयपुर है उसको आदेश दिया गया है कि उस पोर्टल को प्रारंभ किया जाए। पूरा लेटर मैं आपको पढ़ देता हूँ और उसके बाद में आप देखिए। महोदय, उपरोक्त विषय लेख है कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय के द्वारा प्रस्तुत बजट घोषणा वर्ष 2022-23 खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत गेहूं प्राप्त करने के लिए कुछ स्थानों पर वास्तविक रूप से जरूरतमंद अल्प आय वर्ग के परिवार वंचित हैं। ऐसे परिवारों को NFSA national food security act पात्रता की सूची में जोड़ने की दृष्टि से 31 जनवरी 2022 तक प्राप्त अपीलों में सूचीबद्ध परिवारों को शामिल करते हुए शेष छूटे हुए परिवार मिलाकर लगभग 10 लाख नए परिवार जोड़ने की घोषणा करता हूँ। यानी 10 लाख लोग जो हैं वो खाद्य सुरक्षा में जुड़ने वाले हैं। और 31 जनवरी 2022 तक के जितने भी आवेदन पहले हो चुके हैं, उससे पहले जो भी प्रक्रिया उन फार्मों पे होनी है वो होनी, यानी जो आवेदन हो चुके हैं पहले उन पे प्रक्रिया होगी, फिर नए फार्म जो है वो भी अभी ऑन होने वाले हैं।
अतः उक्त घोषणा की क्रियान्विति के क्रम में पोर्टल खोला जाकर e mitra के माध्यम से नवीन आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रिया भी प्रारंभ की जाए। या नए आवेदन भी इसमें होने वाले हैं और जो पुराने फॉर्म है उनके ऊपर प्रक्रिया होने वाली है। फॉर्म जो है आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा जब आएगा तो, अभी आया नहीं है क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि फॉर्म चाहिए, तो फॉर्म अभी तक आया नहीं है। पुराना फॉर्म चाहिए तो मेरी वेबसाइट के ऊपर पड़ा हुआ है, उसको आप निकाल सकते हो। बाकी नया फॉर्म में नई चीज़ आएगी तो इसलिए आप उसका इंतज़ार करें। सबसे पहले आपको जो जन आधार का वाला काम है वो करवाना है। ये उल्लेखनीय है कि बजट घोषणा दो हज़ार बीस इक्कीस सॉरी इक्कीस बाईस की क्रियान्विति के क्रम में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के समस्त लाभ जन आधार के माध्यम से ही दिए जाने हैं। इस संबंध में योजना भवन में दिनांक 30 मार्च 2022 को बैठक का आयोजन आयोजित की गई थी, जिसमें निर्णय लिया गया था कि जो पोर्टल है उसमें आवेदन प्रारंभ किए जाएं। लेकिन इसमें यह भी निर्णय लिया गया है कि जन आधार कार्ड एवं आधार नंबर आवश्यक है। कहने का जन आधार कार्ड के अंदर आधार नंबर seeding कंपलसरी है, मोबाइल नंबर की seeding कंपलसरी है, या बैंक की पासबुक की जो seeding है या मोबाइल नंबर है वो भी इसमें अंदर अपडेट करवा लें। अच्छी प्रकार से सुंदर तरीके से जन आधार अपडेट करवाना है। ये भी और एक बात का वो ध्यान रखना है, बहुत सारे मित्र क्या करते हैं कि डॉक्यूमेंट नहीं होते फिर भी आ, उसके आगे दूसरे डॉक्यूमेंट लगा लेते हैं। ये गलत है। जहाँ पे जो डॉक्यूमेंट मांगा गया है वहाँ पे वही डॉक्यूमेंट लगाएं। और ऐसे जन आधार कार्ड जो है वो जिन लोगों ने ऐसे अपडेट किए थे वो सारे रिजेक्ट भी हो चुके हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें, अलग अलग pdf बनानी है और जहाँ पे जो डॉक्यूमेंट मांग रखा है वहाँ पे वही डॉक्यूमेंट लगाना है। यदि आप ऐसा नहीं करते हो, जो e mitra धारक नहीं करते हैं, तो वो जन आधार कार्ड सही प्रकार से अपडेट नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए बढ़िया तरीके से अपडेट करवाना है। ये भी उल्लेखनीय है कि राज्य में राष्ट्रीय khadya suraksha yojana के लाभार्थियों के नाम जोड़े जाने का कार्य दिनांक 18 मई 2020 को e mitra के माध्यम से आवेदन प्रक्रिया, यानी 18 मई 2020 को आवेदन की जो पहले प्रक्रिया थी वो बंद कर हो गई थी। तो 18 मई 2020 से पहले जितने भी आवेदन हैं उनमें भी यदि कोई प्रार्थना पत्र लंबित है या वो प्रक्रियाधीन नहीं है तो उनके ऊपर भी कार्रवाई होगी और उनको भी अच्छी प्रकार से जो योग्य है उनको खाद्य सुरक्षा के अंदर जोड़ा जाएगा। और इसके अंदर नई नई जो नियम है, कुछ एक हर पंचायत समिति अपनी तरफ से अलग अलग लगाती है। जैसे कहीं पर भी पिछली बार जैसे आवेदन हुए थे, ये ओपन किया गया था फॉर्म, पुराने फॉर्मों को ऊपर के दिन लिया गया था, लेकिन उसमें क्या है जैसे बिजली बिल मांगा गया था तो गाइडलाइन में कहीं पर भी ये चीज़ लिखी हुई नहीं थी, या इस प्रकार की ज़मीन से संबंधित पॉइंट डालते हैं तो उसमें जमाबंदी आपको लेटेस्ट निकाल के लगानी है। या इस प्रकार के कुछ एक बिंदु हैं जो गाइडलाइन में नहीं है, लेकिन फिर भी आपको देने पड़ेंगे। जैसे जैसे कोई फॉर्मेट था, उसमें पटवारी की रिपोर्ट करवानी थी या इस प्रकार से, तो वो जो चीज़ है वो आप पहले कन्फर्म कर लें कि आपके पंचायत समिति के अंदर क्या चीज़ मांगी जा रही है, उसके बाद में ही वो डॉक्यूमेंट अपलोड करवाने हैं, अन्यथा वो फिर रिजेक्ट हो जाएंगे। क्योंकि गाइडलाइन के अनुसार जहाँ तक मेरे को देखने को मिलता है, गाइडलाइन के अनुसार सौ परसेंट काम नहीं होता है, उसमें कुछ ना कुछ पर्सनल डॉक्यूमेंट भी उसमें अटैच कर दिए जाते हैं, अपने नियम बना लिए जाते हैं। तो इसलिए आपको अच्छी प्रकार से पहले नियमों से अवगत होना है और उसके बाद में ही उसको अपलोड करवाना है और उसके बाद में आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट नहीं होगा, अन्यथा क्या है फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। और ये अभी नए फॉर्म जो है शुरू नहीं हुए हैं, वो पुराने फॉर्मों के ऊपर अभी प्रक्रिया जो है वो शुरू हो जाएगी, क्योंकि उसके ऊपर ज़्यादा कार्रवाई नहीं करनी है। फॉर्म पहले से भरे हुए हैं, उसमें जो भी कमी है वो पूर्ति करनी है। नए फार्म जो है ये मान के चलो महीने भर के अंदर वो स्टार्ट हो जाएंगे, तब तक आपको ये कंप्लीट करना है जन आधार वाला। जन आधार यदि आपने अपडेट कर लिया बढ़िया तरीके से तो आपका फॉर्म में सौ परसेंट पास हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जन आधार में यदि आपने कमी रख दी या ऐसे ही काम चलाओ काम करवा दिया तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। ration card जो अभी बंद होने वाले हैं क्योंकि उस उसकी जगह जन आधार चलेगा, जन आधार से आपको rashan मिलने वाला है। सूचना अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई भी दिक्कत है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, कमेंट कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा। और आ, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, नए नियम क्या हैं जन आधार से संबंधित, वो भी मैं वीडियो आप अभी डालूंगा, आपको देखने को मिलेगा जल्दी ही, उसको भी आप देखिए। Thank you, धन्यवाद।